जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको आर्थिक परेशानी से बचाने के विषय में, अनजाने में की गई गलतियों के विषय में बताने के विषय में। अनजाने में किए गए ये छोटे-छोटे काम लाते हैं घर में आर्थिक परेशानी। दोस्तों, कई बार हम कुछ ऐसे अनजाने में कुछ ऐसे काम कर देते हैं जिनका परिणाम हमें बहुत अधिक बुरा भुगतना पड़ता है और जिसके कारण हमारे घर में आर्थिक परेशानियां आती हैं और हमें आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है और हमारे घर में सुख समृद्धि व आपस में भाईचारा कायम नहीं रहता। दोस्तों, वास्तु के अनुसार हर विषय के बारे में बताया गया है। यह भी बताया गया है कि आप किन चीजों को करें और किन चीजों को नहीं करें। जगत के पालनहार भोलेनाथ ने मानव कल्याण के लिए ही वास्तु विज्ञान का जनन किया था। वास्तु विज्ञान में जीवन को सुख वैभव से कैसे व्यतीत करें, इस बारे में बताया गया है। अगर हम वास्तु के इन नियमों का पालन करें तो हमें जीवन में कभी भी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता और हमारे घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। हमें कभी भी आर्थिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, परिवार के सभी सदस्यों में आपसी भाईचारा कायम रहता है अगर हम वास्तु के इन नियमों का पालन करते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि वह कौन-कौन से छोटे-छोटे काम हैं जो आपके घर में आर्थिक परेशानियां ला सकते हैं अगर आप इनको गलती से भी कर देते हैं। पहला, घर का ईशान कोण साफ और स्वच्छ रखना चाहिए। भगवान लक्ष्मी नारायण का चित्र अथवा स्वरूप स्थापित कर सकते हैं। इससे घर में आर्थिक उन्नति आती है और धन संपदा का घर में आगमन बढ़ता है। दूसरा, घर में कभी भी गलती से भी या अनजाने में भी कांटे वाले पौधे नहीं लगाने चाहिए। कांटे वाले, दूध निकलने वाले और विषैले पेड़ पौधों को कभी भी घर में नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इनसे हमें धन की तो हानि होती ही है, vastu dosh तो उत्पन्न होता ही है, इसके साथ साथ यह हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक होते हैं। घर में हमेशा देवी शक्तियों वाले पौधे रोपण करने चाहिए या लगाने चाहिए, जैसे तुलसी, मनी प्लांट आदि। आप कांटे वाले पौधों को घर में ना लेकर आएं।
तीसरा, वॉशरूम और शौचालय के दरवाजों को हमेशा बंद रखें। फोर्थ, किचन में कोई भी दवा ना रखें। इससे रोग, अगर आप किचन में दवा रखते हैं तो इससे रोग समाप्त नहीं होता और आए दिन हमें स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अगर आप स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से बचना चाहते हैं तो किचन में किसी भी दवा को न रखें। इस बात का आप अपनी ज़िंदगी में विशेष ध्यान रखें दोस्तों। घर की दीवारों में पड़ी दरारों को अनदेखा न करें, इसे तुरंत भरवाएं, अन्यथा आपकी बचत में कमी आएगी और आपको आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसलिए आप इस समस्या का पहले ही निवारण कर दें। बच्चों को, कुछ घरों में बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जो दीवारों पर लिख देते हैं पेंसिल, चौक आदि से। बच्चों को घर की दीवारों एवं फर्श पर पेंसिल, चौक या कोयले से कुछ भी लिखने न दें, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इससे परिवार पर ऋण चढ़ता है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें। जिस स्थान पर घर का कीमती सामान रखा हो, वहां पर उस स्थान पर प्रतिदिन सफाई करनी चाहिए। उस स्थान पर अगर गंदगी जमा होगी तो इससे धन हानि के योग बनते हैं। तो हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि हम वहां पर प्रतिदिन सफाई करें। दोस्तों, ये कुछ गलतियां हैं जो हमें अनजाने भी, भी नहीं करनी चाहिए। इनको करने से हमें अपने जीवन में आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ता है और हमारा समय कठिनाइयों के साथ बीतता है। अगर हम इन गलतियों से बचेंगे तो हमारे घर में हमेशा सुख शांति बनी रहेगी और धन संपदा का वास रहेगा या आगमन बढ़ेगा। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो आर्थिक अनजाने में की गई गलतियां आर्थिक परेशानी का कारण बनती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Asardar Totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।